नमस्कार दोस्तों, आप सभी लोगों का study iq academy स्वागत है। यहाँ पर patwari परिणाम को लेकर जो है हरिप्रसाद शर्मा ने आक्रोशित बयान दिया है, जिसके कारण विद्यार्थियों में भयंकर आक्रोश नजर आ रहा है, क्योंकि हरिप्रसाद शर्मा को ऐसा जवाब नहीं देना चाहिए, क्योंकि उन्होंने पहले मीडिया से और सबसे वादा किया था कि मैं दिसंबर में परिणाम जारी करूंगा, पर उनकी बातों से वो मुकरते नजर आ रहे हैं, बेतुकी बातें कर रहे हैं और कह रहे हैं कि फरवरी मार्च में परिणाम जारी करूंगा। ऐसा कौन सा परिणाम है जो रीट का परिणाम आ गया, एसआई का परिणाम आ गया, आरएस का परिणाम आ गया, जयन का आ गया, कृषि पर्यवेक्षक का आ गया, जो 2021 की भर्तियां हैं उनका परिणाम आ गया, पर 2019 की जो वैकेंसी है patwari की, उसका आखिरकार परिणाम क्यों नहीं? क्या वो सच है जो न्यूज़ चल रही है मार्केट में कि ओएमआर सीट भराई जा रही है? बिल्कुल मेरे अनुसार सच है, क्योंकि हरिप्रसाद शर्मा नहीं चाहता कि इतना जल्दी परिणाम जारी कर दूं और मेरे पद ना बिके और मेरे को जो है पैसे इकट्ठे ना हो। ये कुछ ना कुछ चाल है। मैं बिल्कुल सीधा इंजाम लगाता हूं, परिणाम जारी नहीं करने को लेकर ये बिल्कुल बेतुका बात कर रहे हैं, ये एकदम गलत है सरासर। जिस प्रकार दैनिक भास्कर ने सवाल पूछे, उन्होंने उसका विरोध किया। देखिए अब आक्रोश बढ़ेगा बेरोजगारों में। बांसवाड़ा जिले की खबर है। देखिए patwari भर्ती के रिजल्ट में मैंने किसी से कोई वादा नहीं किया। देखो यहाँ पर साफ-साफ कहा है मैंने कोई वादा नहीं किया। वीडियो को फटाफट शेयर कर दो दोस्तों, हमें रिजल्ट चाहिए, जल्दी से जल्दी रिजल्ट चाहिए, हमें फर्जीवाड़ा नहीं चाहिए इस भर्ती में। यह तो ऐसे ही विरोध करते रहते हैं, इन्होंने बेरोजगारों के लिए कहा यह तो ऐसे ही विरोध करते रहते हैं, ये तो पागल है, ठीक है। ये कहा है शर्मा जी ने, हरिप्रसाद शर्मा ने कहा है। 36 दिन में रीट का रिजल्ट जारी हो चुका था, आप लोगों को पता है, लेकिन ढाई माह बाद भी patwari भर्ती का रिजल्ट नहीं, आखिरकार क्यों? सवाल निशान बनते हैं इस पर। विद्यार्थियों ने विरोध किया तो कर्मचारी चयन बोर्ड के अध्यक्ष हरिप्रसाद शर्मा बोले, क्या बोले सुनिए मेरे भाई। यह न्यूज है चिराग द्विवेदी बांसवाड़ा से। 36 दिन में रीट का रिजल्ट जारी होने के बाद अब 23 और 24 अक्टूबर को 5378 पद के लिए हुई patwari भर्ती परीक्षा का परिणाम जारी नहीं होने को लेकर विद्यार्थियों में आक्रोश बढ़ रहा है, क्योंकि तीन लाख छियासी हजार पाँच सौ चौदह अभ्यर्थियों का दावा है कि जल्द रिजल्ट जारी करने को लेकर कर्मचारी चयन बोर्ड के अध्यक्ष से मुलाकात की थी।
जिसमें उन्होंने दिसंबर तक जारी करने का वादा किया था, लेकिन अब बोर्ड अध्यक्ष हरिप्रसाद शर्मा ने यह कहकर अभ्यर्थियों का आक्रोश बढ़ा दिया है कि अभ्यर्थियों के दिसंबर में परिणाम जारी करने को लेकर मैंने कोई वादा नहीं किया। आप लोग बताइए, क्या हरिप्रसाद शर्मा ने वादा नहीं किया था कि मैं दिसंबर में परिणाम जारी करूंगा? आप सच बोलिए दोस्तों, आप तो एक स्टूडेंट है, आप तो सच बोलेंगे। ऐसे कोई ना तो मंत्री है ना कोई अध्यक्ष है, आप ना विधायक है, आप बोलते हो सच, तो बिल्कुल ये सच है कि दिसंबर में परिणाम के लिए कहा गया था। ये तो ऐसे ही विरोध करते हैं, बेरोजगारों के लिए बोला, ये तो ऐसे ही विरोध करते हैं। भास्कर से बातचीत में शर्मा ने बताया कि भर्ती patwari भर्ती का परिणाम अभी नॉर्मलाइजेशन की प्रक्रिया में है, फरवरी मार्च। देखो दोस्तों, यहाँ पर इनका कहना बेतुका जवाब है कि फरवरी मार्च, जनवरी भी नहीं बताया अब तो, ठीक है। जो उपेंद्र यादव ने कहा था कि दो सप्ताह में जारी हो जाएगा, वो सब कुछ अब इन्होंने कर दिया है नकारा काम, बिल्कुल कह दिया है अब नहीं होगा, हम सबको ऐसे ही बताते हैं। फरवरी मार्च तक भी जारी हो सकता है। शर्मा से जब भास्कर ने पूछा कि अभ्यर्थी कह रहे हैं आपने दिसंबर में रिजल्ट जारी करने का वादा किया था, तो शर्मा से तपाक से कहा, तो शर्मा से तपाक से कहा कि हो तो ऐसे ही कहते रहते हैं, मैंने किसी से कोई वादा नहीं किया। तो इन्होंने कहा बेरोजगारों के लिए वो तो ऐसे कहते रहते हैं, ऐसे चिल्लाते रहते हैं कि परिणाम के लिए ऐसे कहा, ऐसे कहा, ऐसे विरोध करते रहते हैं, मैंने कोई ऐसा काम नहीं किया जो दिसंबर में रिजल्ट जारी करूं, मैं तो एक फर्जी आदमी हूं, ये समझ लीजिए दोस्तों, ऐसा कहा है हरिप्रसाद शर्मा ने। 2019 में होनी थी परीक्षा, निरस्त होते होते 2021 में हुई, अब रिजल्ट अटका रहे। दोस्तों वैसे ही ये फर्जीवाड़ा करवा रहा है, patwari में कोई नाम निशान नहीं मिला, हमें कोई फर्जीवाड़ा नहीं हुआ, हमने सोचा था, पर अब जो है हर जगह से सवाल उठ रहे हैं, मेरे पास भी इंफॉर्मेशन आ रही है, हर बच्चों को ये सुनाई दे रहा है कि अंदर से काम चल रहा है, ओ एम आर सीट भराई जा रही है। जैसे जयन में तो सीधा सीधा पेपर आउट हुआ है, ठीक है, वीडियो में हुआ है, इसके अलावा कृषि पर्यवेक्षक में पहले हुआ था, लाइब्रेरियन में हुआ था, लगातार फर्जीवाड़ा। दिसंबर 2019 को patwari भर्ती का नोटिफिकेशन जारी हुआ था, जिसकी परीक्षा जनवरी 2021 में करवाने का निश्चय किया था, लेकिन बोर्ड में अंतिम वक्त में पेपर परीक्षा रद्द की थी क्योंकि पेपर बिके नहीं थे उस समय। उसके बाद तेईस चौबीस अक्टूबर 2021 को परीक्षा आयोजित की गई। 5 दिसंबर 2021 को झुंझुनू समारोह में एक मीडिया से बात में बोर्ड अध्यक्ष हरिप्रसाद शर्मा ने patwari परिणाम दिसंबर 2021 में जारी करने का वादा किया था। तो बिल्कुल झुंझुनू के एक समारोह में ये गए थे, तब इन्होंने कहा था कि मैं चिल्ला चिल्ला के बोला था इन्होंने कि मैं दिसंबर में परिणाम जारी करूंगा, हरिप्रसाद शर्मा।
लेकिन अब फोन पर बात करने पर बोर्ड द्वारा रिजल्ट जारी करने को लेकर कोई सूचना नहीं दी जा रही है। अभ्यर्थियों का कहना है कि रीट परीक्षा के एक माह होते ही परिणाम जारी कर दिया। सब इंस्पेक्टर भर्ती का नोटिफिकेशन आया और इस भर्ती की परीक्षा भी सितंबर में हुई। कोर्ट केस होने के बावजूद नॉर्मलाइजेशन की प्रक्रिया अपनाते हुए परिणाम दिसंबर में जारी कर दिया। इतना सब कुछ होते हुए परिणाम जारी और patwari में कुछ नहीं होते हुए परिणाम जारी नहीं, तो इस पर सवाल निशान उठते हैं इस बोर्ड पर। ये सवालों के घेरे में है ये बोर्ड, जिस प्रकार यहाँ पर देख सकते हैं। इन परीक्षाओं के भी परिणाम जारी। पूर्व में आयोजित जेएन, रीट, एसआई, कृषि पर्यवेक्षक, महिला सुपरवाइजर जैसे भर्तियों का परिणाम जारी किया जा चुका है, लेकिन 2019 में patwari भर्ती का परिणाम जारी नहीं होने से बोर्ड की कार्यप्रणाली संदेह के घेरे में। सोशल मीडिया पर तरह तरह की अफवाहें चल रही है। परिणाम को रोकना या परिणाम जारी नहीं करना, इसके पीछे अभ्यर्थियों में डर पैदा हो रहा है। बोर्ड और सरकार की साख भी धीरे धीरे कम होती जा रही है, क्योंकि सरकार ये वादा किया था, वादा खिलाफ जो है काम कर रहे हैं हरिप्रसाद शर्मा, और बोल रहे हैं कि मैंने ऐसा कुछ नहीं बोला, ये बेरोजगार है, ये ऐसे ही चिल्लाते हैं, ये ऐसे ही विरोध करते हैं, इनका काम है पढ़ाई लिखाई, इनका काम नहीं है, इनको भर्ती निकालने के लिए आंदोलन करेंगे, ये रिजल्ट निकलवाएंगे तो आंदोलन करेंगे, ये कुछ भी करो आंदोलन करेंगे। बोर्ड का अध्यक्ष का ये कहना है, ये बिल्कुल सरासर जो है जवाब गलत है। ऐसे जवाब जो है बोर्ड अध्यक्ष को नहीं देने चाहिए। बोर्ड अध्यक्ष को प्यार से और आराम से जवाब देना चाहिए, परंतु ये कठोर भाषा का उपयोग बिल्कुल नहीं करना चाहिए। हम बेरोजगारों के साथ जो है यह अन्याय है, तो हम इसको सहन नहीं करेंगे। इसके खिलाफ आंदोलन होना चाहिए। और आप लोगों से निवेदन है, आप इस वीडियो को शेयर कर दो ताकि राजस्थान में जो है चिंगारी लग सके। धन्यवाद।